हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू आर प्लेट्फॉर्म कैसे आप लोग आसा करता हों कि स्वस्थ होंगे दोस्तों आई ये चलते हैं अपने करेंट अफेर्स के सेशन में देखते हैं आज तेरे अक्टूबर के करेंट अफेर्स को तेक है आज आपके देट है offen और हम दोक देखेंगे ये इस्तिति क्या है और क्या होता है ग्लोबल हंगर इंडेक्स आ गया है इसमें देखते हैं कि भारत की स्थिति क्या है और क्या होता है ग्लोबल हंगर इंडेक्स तो 2023 के लिए नमींतम ग्लोबल हंडर इंडेक्स G.H.I. में भारत को 125 देसों में से 101ınd अस्थान पर रखा गया है तो सबसे पहले भारत की स्थिति आप जानिएगा कि टोटल एक सो पचीस कंट्रीस में पार्डिसिपेट किये थे और इसमें भारत को जो अस्थान प्राप्ट हुआ है वह 101 ग्रहमा है जो 2023 की ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट आई है जो 2022 में 107 वे अस्थान से गिराव इंडेक्स वैस्ट्रीक अस्थर पर भूख के अस्थर का एक वार्सिक मुल्यांकन है जिसे आईरिस एंजियो कर्शन वर्ड वाईट और जर्मन एंजियो वेल्ट हंगर हिल्फ इसका नाम ध्यान रखेगा एक्जाम में पूचा भी गया है वेल्ट हंगर हिल्फ इसके प्रकासित किया जाता है अब यहाँ पर आप देखेंगे कि एक map दरसाए गया है world का और इसमें जो ही city दरसाई गई है यहाँ पर आप देख सकते हैं किस map में कैसे इस city को read कर सकते हैं जैसे जो country extremely alarming के sready में है ठीक है उनको red color से alarming के sready में है उसको इस कलर से और जो सीरियस की स्रेडी में है उसको इस कलर यानि के एलो से फिर मॉडरेट से लो फिर यह है नॉट इंक्लूड़ेड और नॉट डिजाइंड यह जो यह कलर है इसको निर्देशित करता है इस मैप में तो आप देखेंगे जितनी भी इलार्मिंग कंट्री है जितनी भी सीरियस कंट्री है अगर हम भारत की बात करें यहाँ पर आपको दिख रहा होगा तो भारत जो है सीरियस के कैटगरी में है इस कलर को आप देख सकते हैं और यहाँ पर समझ सकते हैं चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं इस रिपोर्ट के बारे में और थोड़ा सा कुछ समझते हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में सिर्स और सबसे खराब प्रदर्शन किस ने किया है इसको भी आपको जानना आवस्यक है क्योंकि एक्जाम में पूछ लेता है कि टॉप पर कौन सा देश रहा है और कौन सा जो है सबसे खराब प्रदर्शन किया है वह वी तो बेलारूस बोश् चिली चीन और क्वेसिया को आप देखेंगे तो यह जी यह चाई 2023 में सिर्स पांच देश हैं इसी के साथ साथ जो नीचे सबसे निचला अस्थान जिनका है निचले पायदान पर है वह आपके चाड नाइजर लेसोत कांगो यमन मेड़ागासकर और मद्य अफ्रिका जो देश हैं यह इस सूचकांक में सबसे नीचे अस्थान पर या निचले पायदान पर रहने वाले देश हैं दोस्तों एक चीज़ और ध्यान रखेगा कि इस रिपोर्ट में इस रिपोर्ट के परिपेक्ष में कभी-कभी भारत के जो पडोसी देश हैं उनकी सिती भी अंगला देश 81, 69 पर नेपाल और स्रिलंका 60 अस्थान पर यानि कि 60 नंबर पर रहा है इस रिपोर्ट में तो ध्यान रखेगा इस रिपोर्ट के बारे में आपके लिए वेहत महतपूर है यह अगली हेड्लाइन है आपदा जोखिम निवनी करण के लिए अंतराश्टी दि दिवस तो आपदा जोखिम निवनी करण के लिए अंतराश्टी दिवस हर साल 13 अक्टूबर को मनाये जाता है आपदाओं और असमानता के महतपूर्ड मुद्दे पर वैस्विक ध्यान आकरसित करता है यह दिन यह दिन जागरुकता पैदा करने समधायों को सक्षित करने और प्राकृतिक के साथ साथ मानो निर्मित आपदाओं का सामना करने में लचीलापन को बढ़ावा देने के लिए एक मंच के रूप में भी कारे करता है जो आपदा जोखिम निवनी करण अंतराश्टी दिवस है आपदा जोखिम निवनी करण 2023 के लिए सयुक्तराट अंत पूढ़ाव लोगों के लिए इस बार का विशाय आप ध्यान रखेगा एक लचीला भविस्य के लिए असमानता से लड़ना इस वर्स का थीम है जो आपदा जोखिम निवनी करण के लिए अंतराश्टी दिवस मनाया गया आज आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगली हेडलाइन पर आरबियाई ने पेटियम पेमेंट्स बैंक को पांच दसफलो चार करोण का जुर्बाना दे दिया है जुर्बाना लगा दिया है क्यों लगाया है आईए देखते हैं इसको समझते हैं भारती रिजर्म बैंक यानि कि आर पालन नहीं करने के लिए यह जो जुर्बाना लगाया है 5.39 करोड का केंद्री बैंक ने भुक्तान बैंकों के लाइसेंस के लिए आर बिया दिशा निर्देश बैंकों में साइबर सुरक्षा धांचा और यूपी आई पर सित्की तंत्र सहित मोबाइल बैंकिंग अनुप प्रावदानों का अलपानन नहीं करने का भी पता लगाया है तो यह कुछ जो है रिजन रहा है इस रिजन के कारण और बियाई ने पेटियम पेमेंट्स बैंक पर 5.4 करोड रूपए का जुर्बाना लगाया है आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगली हेड्लाइन की तरफ भा 11 अक्टूबर 2023 को पेरिस में फ्रांस इसी सस्त्रबलो के मंत्री स्री सेवेस्टियन लेकोर्नू के साथ पांचवी वार्षिक रक्षा वार्था का आयोजन किया और दोनों मंत्रियों ने रक्षा छेत्रों में और दोगिक सहयों पढ़ाने पर जोड़ देने के साथ साथ छ पुचा जा सकता है एकजाम में। उत्तर प्रदेश के राष्टी स्वास्त मिसन की मिसन निर्देशक डाक्टर पिंकी जोवल ने इसको प्राप्ट किया है तो ध्यान रखेगा इनका नाम भी जिनको यह सम्मान मिला है जिनको यह जो है एवार्ड जिनोंने प्राप्ट किया है यह पुरसकार मांसिक स्वास के प्रती यूपी के समरपड और अपने नागरिकों को प्रदान की जाने वाली अमुल सेवा का एक प्रमाड है तो ध्यान रखेगा इसको पाने वाला जो राजी यूपी है पिसे इस रूप से अगली हेडलाइन है दोस्तों नितिन गड़करी ने अवडांचल प्रदेश में 118.50 करोड रुपए की साथ पूल परियोजनाओं को मंजूरी दे दी है तो केंड़ी सड़क परिवहन और राज मारग मंत्री जो है नितिन गड़करी इन्होंने हाली में अवडांचल प्रदेश में साथ पूल परियोजनाओं को मंजूरी की गोश्टा की जो जो है 118.5 करोड रुपए के संचाई लागत वाली ये परियोजनाएं शेतु बंधन योजना का हिस्सा होंगी आप अगर सेतु बंधन योजना को नहीं जानते हैं तो एक बार जरूर देख लीजेगा और इसका उद्देश कनेक्टिविटी बढ़ाना और राज्य में आर्थिक विकास को बढ़ावा देना है यहाँ पर मैंने मैब कर दिया है जो पूल परियोजनाओं का अवलोकन है रचांग में पांचा नदी पर RCC पूल बनाए जाएगा इसकी अंतरगत गुवांग में दोनी गाउं गाउं तक RCC पूल NS 313 313 पर 3 पूल बनाए जाएगे साथी साथ खरसा दिरांग में RCC डेकिंग के साथ डबल लेन इस्टील कंपोजिट ब्रिज बनाए जाएगा पिक्टे पॉइंट पर RCC ब्रिज बनाए जाएगा साथी साथ नगो पोक नदी पर RCC पूल और साथवे नंबर पर आप देखेंगे तो पनियोर नदी पर इस्टील कंपोजिट ब्रिज भी बनाए जाएगा तो पुल परियोजनाओं का ओलोकन भी यहाँ पर दिया गया है आप देख सकते हैं इसका अस्थान कहां कहां पर है और मैप में भी आप इसको समझ सकते हैं आईए दोस्तों चलते हैं अगली हेडलाइन की तरफ अपने तमिल लेखक शिव शंकरी को मिला है सरस्वति सम्मान 2022 तो तमिल लेखक का है स्रीमती शिव शंकरी इनको 2022 में उनकी आत्म कथा सूर्य वामसन के लिए महतपूर सरस्वति सम्मान से समानित किया गया और यह पुरसकार अगर हम देखें तो के के विड़ला फाउंडेशन द्वारा प्रस्तुत किया गया था और इसे पुरो शंग मंत्री एम वीरप्पा माईली ने उन्हें प्रदान किया है जान रखेगा जिन्होंने प्रदान किया है पुरसकार उनका भी नाम और साथी साथ जिनको मिला है सरुस्ती संबान 2022 उनका भी नाम यह संबान जब इनोंने दिया इनको तो उसके साथ साथ एक प्रसस्ती पत्र लैक और 15 लाख रुपे का पुरसकार भी दिया इस पुस्तक को एक चैन परिसस सेलेक्शन कमेटी द्वारा चुना गया था जिसमें पुरु सर्वोच नियाले नैधिस अरजुन कुमार सिक्री ने मुख्य भूमिका निभाई है इस सिमिती की समझदार निड़े ने शुरे वामशन के अत्याधिक साहित्य मुल्यों को हाइलाइट किया था और इसकी आधार पर श्रीमती शिवशंकरी को यह सम्मान प्राप्थ हुआ सरसुती सम्मान के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं तो सरसुती सम्मान भारत के सबसे प्रतिस्य साहित्य पूरसकारों में से एक है जो भारती नागरिकों द्वारा उत्कृष्ट साहित्य कार्यों को मानेता देता है मानेता प्राप्थ कृतियों को पिछले 10 वर्सों के भीतर भारती सम्मविदान की अनसुची में इस अनसुची में सामिल किसी भी भासा में प्रकासित किया जाना चाहिए और अब तक योग लेखो को 32 और सती सम्मान पुरस्कान प्रदान किया गया है और अगर 32 की 32 की सूची हम देखें तो उसमें इनका भी नाम सामिल है जो स्रीम अतीसी उसंकरी है ध्यान रखेगा यह तमिल लेखी का है और इनके जो है किस पुष्टक के लिए इनको है सम्मान म देजेगा राश्चान सरकार परियावरण और बन विभाग के सहयोग से उदैपूर जिसे जीलो के सहर के रूप में भी जाना जाता है वो भारत का पहला वेट्लेंड सहर बनने का लक्ष रखते हुए अंतर राश्टी प्रमुकता तक बढ़ाने के लिए ठोस प्रयास कर र माला बरिके वेट्लेंड समरिद्शेट्रो द्बॉरा पतिष्थित मानेता है राम सर कर्वेशन जिसे अधिकारी तोर पर अंतरह्टि की महत्यवak के वेट्लेंड पर राम सर करों के रूप में जाना जाता है विसेश रूप से जल पच्चिय आवास के रूप में एक संदी है जिसे अंतराश्टी महत्यों के वेट लैंड की रक्षा और निरंतर उपयोग करने के लिए डिजाइन किया गया है तो ध्यान रखिएगा उदयपुर का नाम यह अब बनेगा भारत का पहला वेट लैंड सहर अगली हेड्लाइन है दोस्तों केंडरी सरकार ने श्वायत संस्थान मेरा युवा भारत के गठन को मंजूरी दे दी है तो केंडरी मंत्री मंडल ने श्वायत इकाई मेरा युवा भारत माई भारत की अस्थापना को मंजूरी दे दी जो युवाओं के विकास और युवा न संस्था युवाओं को उनकी आकानचाओं को साकार करने और एक विक्सित भारत के निर्मार के लिए संपूर्ण सरकार में समान अस्तर पर पहुँच प्रदान करेगा केंद्री मंत्री अन्रग ठाकुर ने मंत्री मंडल के फैंसलों के बारे में समवादाताओं को जानकारी देते हुए यह भी कहा है कि मेरा युवा भारत का प्रात्मी कुद्देश युवाओं के विकास के लिए पूरी सरकार का मंच बनाना है तो ध्यान रखेगा यह जो मंजूरी मिली है इस स्वायत संस्थान के गठन को मंजूरी दी है यह वेहत महतपूर है आप लोगों के लिए इसको जरूर ध्यान रखेगा आपके एक्जाम में है पूछा जा सकता है दोस्तों यहां तक आपकी आज की कुछ प्रमुक हेड्लाइन्स थी आपने एक एक करके सभी को देखा और आसा करता हूँ सभी को समझा भी होगा जितने भी तथ्य आपको बताएगे सारे तथ्यों प आपको अगर इसका PDF अभी भी प्राप्त नहीं हो पा रहा है तो इस नंबर पर 8130502762 इस पर आपको वाटसाइब मैसेज करना है और वाटसाइब मैसेज आप करेंगे तो आपको प्रोवाइट कर दिया जाएगा साथी साथ आपको एक वाटसाइब ग्रूप में दोड़ द करके पढ़ सके दोस्तों आज के लिए इस सेशन में इतना ही मिलते हम लोग कल धनिवार को और देखते हैं कल के जितने इंपॉर्टेंट मुद्द होंगे साथी साथ कुछ प्रमुक मुद्दे अभी साम तक अगर आएंगे तो उसको भी हम लोग कल के सेशन में कम्प्रीट कर लेंगे आज के लिए इतना ही थैंक्यो सो मच